अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं Baking with Amna. आज मैं आपके लिए बना रही हूँ Lotus Biscoff Milkshake. तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मेरे पास है हंड्रेड एम एल क्रीम, तकरीबन आधा कप। उसको मैं विप कर रही हूँ। अगर आप स्प्रे वाली क्रीम से अपने शेक को डेकोरेट करना चाह रहे हैं तो आप इस स्टेप को स्किप कर दीजिएगा। मैंने जो क्रीम यूज़ की है वो फीकी है, उसमें शक्कर नहीं है और ना ही मैंने ऐड की है। किसी भी तरह की क्रीम आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक चमचा भर के Lotus Spread और इसको मैंने 10 सेकंड के लिए माइक्रोवेव कर लिया तो ये इस तरह से मेल्ट हो गया। आप चाहें तो गर्म पानी के ऊपर भी बोल को रख सकते हैं तो थोड़ी देर में वो मेल्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं गिलास जो है उसको डेकोरेट कर रही हूँ। इसमें मैं थोड़ा सा ये स्प्रेड जो है इसको ड्रिज़ल कर रही हूँ और फिर इसको स्पून से मैं थोड़ा सा फैला दूँगी। ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डेकोरेट करना चाह रहे गिलास को तो आप इसको भी स्किप कर दीजिएगा। इस रेसिपी के लिए बिल्कुल आप होममेड Lotus Spread यूज़ कर सकते हैं। मैंने ये वीडियो पहले रिकॉर्ड की थी स्प्रेड बनाने से, तो इसलिए मैं बाज़ार वाला ही यूज़ कर रही हूँ। अब ये गिलास का जो ऊपर का किनारा है इसको भी हम डेकोरेट करेंगे। इस पर मैं जो Lotus Spread है वो बाहर की साइड पे लगा रही हूँ। चारों तरफ आपने किनारे पे लगा देना है। आपकी मर्ज़ी, जितना चौड़ा आप रखना चाहें रख लें। मैं बस इस तरह थोड़ा थोड़ा लगा रही थी। ये सेम आप कर सकते हैं किसी और रेसिपी के लिए, नुटेला के साथ, चॉकलेट के साथ, कैरमल के साथ, पीनट बटर के साथ, किसी डिफरेंट फ्लेवर का आप शेक बना रहे हैं तो इस तरह से आप उस गिलास को भी डेकोरेट कर सकते हैं। क्रीम जो हमने विप की थी उसको आपने फ्रिज में रख देना है, वरना वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। और ये देखिए चारों तरफ जो स्प्रेड है वो लगा दिया मैंने गिलास के। इसको अब मैं यहाँ पे मैंने दो बिस्किट लिए थे Lotus के, उनको क्रम्स बना लिए थे और इस तरह अब मैं जहाँ जहाँ स्प्रेड लगाया था वहाँ पर अटैच कर रही हूँ। ये स्टेप्स जो है और विप क्रीम वाला, ये दोनों आप पहले से करके रख सकते हैं। अगर आप मेहमानों के लिए बना रहे हैं तो आपने लास्ट मिनट में पूरी दुकान खोलने की आपको हरगिज़ ज़रूरत नहीं है। आप पहले से सारा काम करके रख दीजिए, बस आखिर में शेक को ब्लेंड करके और बस सर्व कर दीजिएगा। गिलास हमारा डेकोरेट हो चुका है। अब हम यहाँ पे बना रहे हैं शेक। यहाँ पे लिया है मैंने दो कप दूध। मैंने Thanda दूध लिया है, आपकी मर्ज़ी Thanda ले लीजिए या रूम टेम्परेचर पे। दो कप लेना है, तकरीबन आधा लीटर। इस रेसिपी से बनते हैं दो बड़े जो शेक वाले गिलास होते हैं वो दो बनते हैं। अगर नॉर्मल गिलास आप उसमें सर्व कर रहे हैं तो तीन बन जाएंगे। इसमें मैंने ऐड किया एक कप आइस, बर्फ़ इसमें ऐड की और अब मैं इसमें चार खाने के चमचे four tablespoon Lotus spread add कर रही हूँ। इस वाले स्प्रेड को मैंने वो गर्म नहीं किया था माइक्रोवेव में, ये डायरेक्ट मैंने उससे जार से निकाल के और इसमें डाल दिया। साथ ही इसमें मैंने डाल दी चार स्कूप वनीला आइसक्रीम। अगर आपके पास Lotus आइसक्रीम है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको ब्लेंड कर लेंगे और बस ये तैयार हो गया है।
गिलास में हम डाल देंगे एक स्कूप आइसक्रीम का। आप आइसक्रीम वनीला भी यूज़ कर सकते हैं, Lotus आइसक्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। और फिर इसको गिलास को फिल कर देंगे शेक से। यहाँ पर मैं वो क्रीम यूज़ कर रही हूँ जो मैंने बिल्कुल शुरू में विप करके फ्रिज में रख दी थी। इस तरह बस चमचे से आपने इसको डाल लेना है। अगर आप स्प्रे वाली क्रीम यूज़ कर रहे हैं तो इस वक्त आप उससे इसको डेकोरेट करेंगे। और बस इसको फिर आपने डेकोरेट कर लेना है बिस्किट के क्रम्ब से। चॉकलेट चिप आप डालना चाहें तो आप चॉकलेट चिप से भी डेकोरेट कर सकते हैं। और थोड़ा सा मेल्टेड Lotus Spread जो बचा हुआ था उससे फिर मैंने इसको ड्रिज़ल कर लिया और बस ये रेडी हो चुका है। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बतलाइएगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।